Hello Students, स्वागत है आपका अपने चैनल जिसका नाम है कुछ सीखें। आज मैं आपको सिखाऊंगा भाग कैसे करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो। देखें स्टूडेंट, हिंदी में बोलते हैं इन्हें भाग, ठीक है, इंग्लिश में बोलते हैं इन्हें divide. अब देखें जहां पर ये चिन्ह लगा हो, यानी जो ये चिन्ह लगा है तो वहां पर समझ लेना हमें क्या करना है, वहां पर हमें भाग करना है, यानी कि चार सौ छप्पन भाग दो, यानी कि दो से हमें चार सौ छप्पन में भाग देना है, ठीक है। या इस टाइप से लिखा हो चार सौ छप्पन बटे दो, तो यहाँ पर भी समझ जाना हमें क्या करना है, यहाँ पर भी हमें भाग देना है। या इस तरीके से लिखा हो दो भाग का निशान चार सौ छप्पन, यानी कि इस टाइप से लिखा हो, वहां पर हमें भाग करना होता है। तीनों तरीके से किसी भी तरीके से लिखा हो समझ लेना वहां पर हमें क्या करना है, वहां पर हमें भाग करना है। तो देखें स्टूडेंट, बात करेंगे हम पहले सवाल की, हमें क्या करना है, दो से चार सौ छप्पन में भाग देना है। तो हम क्या करेंगे, पहले दो का पाड़ा चार में पढ़ेंगे, यानी कि या तो चार आ जाए या चार के आसपास आ जाए, पर चार से ज्यादा ना हो, यानी कि दो एकम दो, दो दूनी चार, दो तिया छह, छह ज्यादा हो जाएगा तो हम क्या करेंगे, दो का पाड़ा दो बार पढ़ेंगे, दो दूनी चार, यहाँ पर दो लिखेंगे, क्यों, क्योंकि हमने दो का पाड़ा दो बार पढ़ा, और यहाँ पर हम चार लिखेंगे और इन्हें माइनस कर देंगे। तो देखिए चार में से चार गए कुछ नहीं बचेगा। अब हम क्या करेंगे, ऊपर से अगली संख्या उतार लेंगे। अगली संख्या क्या है हमारी, पांच, ठीक है। अब देखिए दो का पाड़ा हम पांच में पढ़ेंगे, दो एकम दो, दो दूनी चार, दो तिया छह, छह ज्यादा हो जाएगा तो हम क्या करेंगे, दो का पाड़ा दो बार ही पढ़ेंगे और यहाँ पर फिर चार लिखेंगे और इन्हें माइनस कर देंगे। तो देखें पांच में से चार गए कितना बचा, एक, यहाँ पर एक लिखेंगे। अब देखें दो का पाड़ा एक में तो पड़ा नहीं जाएगा, हम क्या करेंगे, ऊपर से अगली संख्या छह उतार लेंगे। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा सोलह। दो का पाड़ा हम सोलह में पढ़ेंगे, तो दो एकम दो, दो दूनी चार, दो तीन छह, दो चौक आठ, दो पंजे दस, दो छिंग बारह, दो सत्ते चौदह, दो अट्ठे सोलह, यानी कि आठ बार में ये पूरा पूरा कट जाएगा। तो देखिए यहाँ पर सोलह लिखेंगे और इसे माइनस कर देंगे तो ये कुछ नहीं बचेगा, ठीक है। ये दो सौ अट्ठाईस ये हमारा आंसर होगा, ये हमारा आंसर होगा दो सौ अट्ठाईस, ठीक है। हिंदी में इसे हम भागफल भी बोलते हैं, हिंदी में हम इसे क्या बोलते हैं, भागफल, ठीक है। इसी तरीके से मैं आपको दूसरा सवाल समझाता हूं। तो देखिए स्टूडेंट, हम बात करेंगे दूसरे सवाल की। दूसरा सवाल क्या है, हमें तीन से सात सौ बत्तीस में भाग देना है। तो पहले हम तीन का पाड़ा सात में पढ़ेंगे, यानी कि तीन एकम तीन, तीन दूनी छह, तीन तिया नौ, नौ ज्यादा हो जाएगा तो हम क्या करेंगे, तीन का पाड़ा सिर्फ दो बार ही पढ़ेंगे, यानी कि तीन दूनी छह, ठीक है। यहाँ पर दो लिखेंगे और यहाँ पर देखें, यहाँ पर हम लिखेंगे छह और इसे माइनस कर देंगे तो कितना बचेगा, ये बचेगा एक। अब देखिए तीन का पाड़ा एक में तो पड़ा नहीं जाएगा, हम क्या करेंगे, ऊपर से अगली संख्या तीन जो है उतार लेंगे, पर हो जाएगा तेरह। अब हम तीन का पाड़ा तेरह में पढ़ेंगे, यानी कि तीन एकम तीन, तीन दूनी छह, तीन तीन नौ, तीन चौक बारह, तीन पंजे पंद्रह, पंद्रह ज्यादा हो जाएगा तो हम चार बार ही पढ़ेंगे, यानी कि तीन चौक बारह। यहाँ पर हम चार लिखेंगे और देखें यहाँ पर बारह लिखेंगे और इन्हें माइनस कर लेंगे। तो देखें तीन में से दो गया बचा एक, एक में से एक गया कुछ नहीं बचेगा, तो यहाँ पर एक बचा। अब देखें तीन का पाड़ा एक में नहीं पड़ा जाएगा, हम क्या करेंगे, ऊपर से दो उतार लेंगे, ठीक है। यहाँ पर कितना हो जाएगा, बारह। अब देखें तीन का पहाड़ा बारह में पढ़ेंगे, तीन एकम तीन, तीन दूनी छह, तीन तीन नौ, तीन चौक बारह, यानी कि बारह ये पूरा पूरा कट जाएगा चार बार में, ठीक है।
तो यहाँ पर देखें कुछ नहीं बचेगा। ये हमारा, ये होगा हमारा आंसर 244। ये क्या है, ये हमारा आंसर है 244। ठीक है, इस तरीके से आप भाग के सवाल कर सकते हैं। अगर अब भी आपका कुछ डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।